योग से जो मोक्ष तक का पहुंचने का मार्ग है वो हमें बताया मैं योग अचारे विश्णु आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे योटूब चैनल योग गुरू विश्णु में और आज का हमारा वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि आज हम आपको बताएंगे महरसी पतंजली के बारे में तो जब भी हम योग की बात करते हैं आज आपने देखा होगा आज के समय में योग बिश्वभर में बहुत ही परचलित है और हर कोई योग को फॉलो करता है लेकिन क्या आप जानते हैं कि योग की सुरुवात कहां से हुई और कैसे हम सब योग कर पा रहे हैं, कैसे हम योग का लाब ले पा रहे हैं तो इसके पीछे जो महरेसी पतंजली उनकी बहुत ही बड़ी भूमिका रही है क्योंकि पहले जो योग है वो पुरा बिखरा हुआ था और महरेसी पतंजली ने जो बिखरा हुआ योग था उनको एक सूत्रों में एक जो सूत्रों की माल है जिसको हम योग दर्सन भी कहते हैं तो उसमें समेटा तो योग दर्सन की रचना करी योग दर्सन में मुख्या चार अध्याई हैं उनमें 195 यानि की 195 योग शूत्र हैं जिनमें महरेशी पतंजली ने योग के बारे में बताया है योग की साधनाओं के बारे में बताया है और योग से जो भी सिद्धियां हमें पराप्त होती है और यहां तक कि योग से जो मोक्ष तक का पहुंचने का मार्ग है वो हमें बताया लेकिन कि आप जानते हैं कि महरेसी पतंजली का जन्म कैसे हुआ और क्या क्या अवस्ताइब फिर कहां पर हुआ तो उस सारी चीजे हम आपको इस वीडियो में बताएंगे तो वेसे तो महरेसी पतंजली का जन्म का कोई परमान नहीं है और नहीं योग सुत्र में महरेसी पतंजली ने लिखा है कि हमारे जन्म कहां पर हुआ और क्या-क्या उनके पीछे की जो हिस्त्री थी और वह सारी उनोंने कहीं पर भी नहीं बताया लेकिन पिर भी एक कथा के अनुसार कहा गया कि एक बार जब भगवान शिव धर्ती पर निरित्या कर रहे थे तो निर्त्या करते करते जब भगवान विष्णु उनका निर्त्या देख रहे थे तो उनका इतने साहित हो गये थे भगवान विष्णु की उनका सरीर देखते ही देखते बहुत बिसाल हो गया इतना बिसाल हो गया कि जहां पर उनका जो सवारी है जैसे जहां पर वो तो फिर भगवान विश्टु ने बोला कि यह सारी जो योग की माया है और योग से ही यह सारी चीजें संभव हो सकती हैं क्योंकि योग में बहुत सारी ऐसी सिद्धियां हैं जिनके प्राप्त करने से आप अपने सरीर को छोटा बड़ा या फिर इतना भलका तक कर सकते हैं कि आप वायू के साथ भी जो से आसमान में भी उड़ सकते हैं आपने देखा होगा जो भगवान स्री हनवान जी थे वो कभी भी अपना सरीर बहुत सूक्षम से लेकर और बहुत विसालत कर लेते थे और यह नहीं बलकि उनको कई और भी सिद्धियां प्राप्त थी जिनके ज अगर हमें भी जो सेशन आगे उनने भी योग की रुचि दिखाई और उनने फिर परभू से पूछा कि है परभू अगर हमें मुझे भी योग सीखना है यह फिर मुझे भी उस सारी सिद्धियां प्राप्त करनी हैं तो फिर मैं उन्स सब चीज़ों को सीखने के लिए किया कर सकता हूं तो वहीं धर्ती पर एक महला थी पहले से योग करते थी जिनका नाम है गोनी का माता तो गोनी का माता एक बहुत ही योग में उनका पहले से योग करते थे और उन्होंने वह भगवान विश्णु के बहुत बड़े उपासकते तो एक दिन उन्होंने भगवान वि विष्णु की अराधना करी और उनसे संतान प्राप्ति की प्राप्ति का ओर मांगा तो भगवान विष्णु ने उनके आसरीबाद दिया और वहीं एक दिन माता गोनिका सूर्या को अरग चड़ा रही थे जैसे ही अंजुल में जल लिया यानि हतेलियों में जल लिया और सू जो भी योग-बिद्याएं सिकाई और वही पिर आगे जाके महरासी पतंजली खेहलाते हैं और इसलिये पिर इनका नाम महरासी पतंजली पढ़ा, क्योंकि जो अंजुल होती है, जो हमारे हतेली होती है, उसको अंजुल बोलती है, और पतल का अर्थ होता है गुनार्द जगह एक उत्तर प्रदेश में, वहां पर इनका जन्म हुआ और उसके बाद ये फिर कासी में फिर मूब होगे, कासी में फिर इनका जो भी पालन पोशन ये फिर इनोंने सिख्चा पराप्त करी और वहीं फिर इनोंने योग दर्सन भी रचना करी और सात्मी इनो जोगे ने चितश्य पदेन वाचं मलम सरीर अस्य चवेद कीनम योपा करोतम प्रवरम मुनीनाम पातन जली प्रान जलीम रान न तोश्मी तो इसी के अनुस्तार एक जो राजा भूज है वो कहते हैं कि हे मुनी हे मुनियों में सर्वस्रेस्ट आपने सरीर के सुद्धी के इसकिलिए आयृबेद या फिर चरक साहिन्था Belgium सुद्धी चिस दिकले योग की रचना करिई और कमाइं की सुद्धी फिर हएं बाहाणी चिए महाँवस्रेस्तमणी को मैं नमन करता हूँ यही और वी वह कथाई कर के सात जोड जाता है कि माता गोनिक है समाधी ले रही थी तो समाधी लेते समय जब उन्होंने जल लिया तो उस समय फिर साप जो है यह फिर जो सेशनाका जो अपतार है उनके हतेली में आ गया था तो फिर उसलिए फिर उन्होंने फिर उसको अपना लिया और वह सी फिर कई सारी अन्य कथाई भी से पहले के समय में थहां वहीं योग करते थे लेकिन जो बैष्णव समाज है यानि कि जो हमारे जो ग्रहस्त जीवन में है वो योग नहीं कर पाते थे और फिर धीर धीरे के आऊने लग गया कि जब जो लोग थे फिर जेंगलों की तरफ योग बिद्ध्या सीखने के लिए जाने लग गए तो फिर सारे जो रिसी मुनी थे जो देव गण थे वो सब भगवान विष्णु के पास गए भगवान विष्णु के पास गए भगवान विष्णु जने पालन हर्ता भी बोला गया नहीं के पास सारी जो ड्यूटीज है जो बैलेंस की जो ड्यूटीज है भगवान विष्णु क के पास हैं तो सभी फिर भगवान विश्णु के पास गए और बोला है फ्रभू कि अगर जब सारी फिर अगर नात संपरदाय में चले गए सारी अगर ऐसे मोक्ष के लिए फिर अगर घर गरस्ती है उनको त्या करके जंगलों की तरफ जाने लगए तो फिर इस जो संसार का इ प्रूप में फिर भेजा और फिर इनोंने फिर योग सिक्षा का प्रचार परसार किया योग सिक्षा को फिर एक योग दर्सन के स्वरूप दिया इसमें फिर जो भी सूत्रों के रूप में दिया और फिर धीर धीर फिर योग सिक्षा को फिर हमारे जो ग्रेस्त जीवन जो बैष्णों समाज को फॉलो करते हैं उन तक पहुंचाया तो दोस्तों यह था आज महरिस्ती पतंजली का जीवन परिशे और इनके पीछे की जो कथाई हैं और इन्होंने जो जो रचनाई करी तो दोस्तों अगर आपको यह कथा पता थी तो आप कमेंट में हमें जरूर मिलते हैं जल्द एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार